हेलो फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो में मैं forbidden love सीरीज के arrange marriage वाला एपिसोड एक्सप्लेन करने वाली हूँ। ये सीरीज 2020 में रिलीज हुआ था और इस सीरीज को आईएमडीबी से 5.4 रेटिंग्स भी मिले हैं। और इस सीरीज में आप नील और देव की लव स्टोरी के बारे में जान सकते हैं। वैसे मैं बता दूं, इस सीरीज में टोटल चार एपिसोड है और चारों एपिसोड की स्टोरी एक दूसरे से अलग है। और इस वीडियो में मैं एपिसोड वन यानी arrange marriage एक्सप्लेन करने वाली हूँ। तो फिलहाल स्टोरी बताने से पहले लेट्स रोल द इंट्रो. कहानी की शुरुआत होती है किया से, जो ज्योतिष के पास जाती है अपना कुंडली दिखाने के लिए। तो कुंडली देखने के बाद ज्योतिष बताते हैं कि किया मांगलिक है और इसलिए उसे पूजा करना पड़ेगा। और यही बात घर जाके किया शांति काकी को बताती है। और फिर कहानी में आगे हम देखते हैं नील को, जिसकी माँ उसे शादी करने के लिए फोर्स कर रही थी, क्योंकि एक तो नील की उम्र हो गया था और दूसरी सारी सहेलियां उनके पीछे पड़ जाते हैं। लेकिन नील फिर भी मना कर देता है। अब क्योंकि नील की माँ की तबीयत बहुत खराब थी, इसलिए वो शादी करने के लिए राजी हो जाता है। जो देख के देव नील के पेरेंट्स को बाय बोल के वहाँ से निकलता है। तो आगे नील जब देव को छोड़ने जाता है तब हम व्यूअर्स को पता चलता है कि नील किसी से प्यार करता है, लेकिन वो ये बात अपने पेरेंट्स को बता ही नहीं पाता। अगले दिन नील जब ऑफिस जाने वाला था तब उसके पेरेंट्स उसको बताते हैं कि उन्होंने लड़की ढूंढ लिया है और शाम को वो लड़की देखने जा रहे हैं। जो सुन के नील ऑफिस चले जाता है। और दूसरी तरफ किया एक पंछी की खून से नहाती है ताकि कोई भी लड़का उसे रिजेक्ट ना करे। कहानी में आगे नील के पेरेंट्स जब लड़की देखने जाते हैं तब हम व्यूअर्स को पता चलता है वो लड़की और कोई नहीं किया है। और किया को शांति काकी ने ही पाला है, क्योंकि वो जब तीन साल की थी तब उसकी माँ गुजर गई थी। लेकिन फिर वहाँ पर जब नील के पेरेंट्स देव को देखते हैं तब उनको पता चलता है किया उसकी कजन है। अब क्योंकि किया और देव की बनती नहीं थी, इसलिए देव वहाँ से गुस्से में चले जाता है। कहानी में आगे नील और देव जब बात करते हैं तब हम व्यूअर्स को पता चलता है नील जिससे प्यार करता है वो कोई और नहीं देव है। अब क्योंकि नील की शादी किया से होने वाली थी, इसीलिए देव बहुत गुस्सा था, क्योंकि एक तो किया उसकी बहन है और ऊपर से उन दोनों का रिश्ता ठीक नहीं है। लेकिन नील देव को समझाता है किया के साथ रिश्ता ठीक करने के लिए, क्योंकि इसे शादी के बाद उन दोनों को मिलने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और वैसे भी किया उसकी बहन है तो वो उन दोनों के रिश्ते को समझ सकती है। जो सुन के देव और ज्यादा गुस्सा हो जाता है, क्योंकि वो किया से रिश्ता ठीक करना नहीं चाहता था। जो देख के नील उसे समझाता है और किस करता है। और फिर कहानी में आगे किया और देव के बीच सब कुछ ठीक करने के लिए नील जब एक प्लान बनाता है, वो प्लान पूरी तरीके से फेल हो जाता है, क्योंकि देव को देख के किया उसकी मजाक बनाती है, जिससे देव गुस्सा होकर किया को याद दिलाता है। जब देव के दो भाई जबरदस्ती उसको एक औरत के पास लेके गए थे उस औरत के साथ फिजिकल होने के लिए, ताकि देव का होमोसेक्सुअलिटी दूर हो, तब बाहर खड़ी किया ये सब देख रही थी और देव ने उससे हेल्प भी मांगा था, लेकिन किया ने तब कुछ भी नहीं किया था।
जो चल रहा था वो होने दिया। कहानी में आगे जब शादी की सारी तैयारी हो रही थी, तब नील के पापा उसको एक घर देखने बोलते हैं ताकि शादी के बाद केया और नील वहाँ पे रहे। और फिर वो दिन आ जाती है जब केया और नील की शादी होती है, लेकिन उस शादी से ना तो नील खुश था और ना ही देव। आगे देव जब एक दिल टूटा आशिक की तरह बार में ड्रिंक कर रहा था, तभी कुछ बंदे एक इंसान को होमो बोल के मजाक बनाते हैं, जो देख के देव बहुत गुस्सा हो जाता है और उनको अच्छे से समझाता है
दूसरी बार किसी को ऐसा बोलने से पहले ये सब याद रखने के लिए।
और रात को देव जब ड्रिंक करके नील को कॉल करता है, तब नील उसे समझाता है, लेकिन देव कुछ नहीं सुनता है क्योंकि वो नील के साथ रहना चाहता था, जो कि अब पॉसिबल नहीं है। अब क्योंकि बहुत रात हो गई थी तो नील देव को बताता है कि उसे अब जाना पड़ेगा, जो सुन के देव बहुत गुस्सा हो जाता है क्योंकि देव को ऐसा लग रहा था कि नील अब उसके बहन के साथ सोना चाहता है और होमोसेक्सुअलिटी सिर्फ एक एक्सपेरिमेंट था जो नील ने एक्सप्लोर कर लिया है। और यही सब बात जब वो नील को बताता है, तब नील उसे समझाता है कि वो सिर्फ उससे प्यार करता है और देव जो सोच रहा है वो सच नहीं है। कहानी में आगे नील जब किया को बताता है कि उसे हर हफ्ते दो दिन के लिए मुंबई जाना है और ये सब बस कुछ ही महीनों की बात है, तब किया बहुत सैड जाती है, लेकिन नील को कुछ नहीं बोलती। और नील के जाने के बाद वो शांति काकी को कॉल करके सब कुछ बताती है कि नील उससे फिजिकल नहीं होता है, जो सुन के शांति काकी किया को एक कोठी में लेके जाती है, जहाँ शांति काकी की एक सहेली थी जिससे किया ये सीखती है कि अपने पति को रिझाते कैसे है। अब क्योंकि देव ने शांति काकी और किया का पीछा किया था, इसलिए उसे सब कुछ पता चल जाता है। फिलहाल घर जाकर किया इमेजिन करती है उसको और नील को फिजिकल होते हुए, लेकिन रियलिटी में नील उसके पास आता तक नहीं है और इसलिए किया रोती रहती है। अब क्योंकि शादी के बाद तीन महीने हो चुके थे और नील किया के साथ फिजिकल नहीं हो रहा था, इसलिए किया एक डॉक्टर के पास जाती है, जहां देव उसका पीछा करता है और डॉक्टर का नाम देख के घर जाता है। और इधर डॉक्टर सारी बातें सुन के किया को बताते हैं कि या तो नील होमोसेक्सुअल है या फिर इम्पोर्टेंट है, और उनको लगता है कि नील होमोसेक्सुअल नहीं है, लेकिन अगर नील होमोसेक्सुअल हुआ तो इस बीमारी का उनके पास इलाज भी है और वो केमिकल ट्रीटमेंट या फिर इलेक्ट्रिक शॉक थेरेपी से इस बीमारी को ठीक कर सकते हैं। और यही सब बात देव को भी पता चलता है क्योंकि वो उस डॉक्टर के बारे में सर्च कर रहा था। फिलहाल किया को डॉक्टर समझाता है कि वो सही इंसान के पास आई है और नील को वो ठीक कर देंगे। कहानी में आगे किया नील को झूठ बोल के उस डॉक्टर के पास लेके जाती है, जहां वो डॉक्टर नील को देखने के बाद किया को बताता है कि उनके पास नील को कुछ और दिन तक ले आने के लिए, तभी वो समझ पाएंगे नील को कौन सी बीमारी है। आगे नील जब देव के साथ टाइम स्पेंड कर रहा था, तब देव किया की नाम सुन के बहुत गुस्सा हो जाता है, जो देख के नील उसे समझाता है उसको शादी के लिए फोर्स किया गया था और तभी उसने शादी किया और ये सब बात देव को ऑलरेडी पता है और किया भी उनके लाइफ का अब हिस्सा है जिसको वो निकाल नहीं सकते। लेकिन देव अगर किया को लेके इतना जेलस होगा तो नील को बहुत प्रॉब्लम होगा। और वैसे भी किया के साथ एक ही बेड पर सोना नील को पसंद नहीं है, लेकिन नील के पास कोई ऑप्शन नहीं है। अब क्योंकि किया नील को फोन कर रही थी और नील फोन उठा नहीं रहा था, इसलिए किया उसके ऑफिस में फोन करती है, जहाँ से क्या को पता चलता है नील उससे झूठ बोलता है, वो ऑफिस नहीं कहीं और जाता है। और इसलिए एक दिन क्या नील की पीछा करती है और नील और देव को साथ में देखती है, जिससे वो समझ जाती है कि नील होमोसेक्सुअल है क्योंकि देव होमोसेक्सुअल है। और इस बीमारी से नील को बचाने के लिए किया डॉक्टर को कॉल करके सब कुछ बताती है, जो सुन के डॉक्टर किया को बोलते हैं कल डिनर पर नील को उनके घर लाने के लिए। तो अगले दिन जब किया नील को झूठ बोल के डॉक्टर के पास लेके जाती है,
वहाँ पर बिन बुलाए मेहमान की तरह देव आके नील को समझाता है
कि किया को उन दोनों के बारे में सब कुछ पता है, लेकिन नील देव पर गुस्सा करता है और उसकी एक भी बात नहीं सुनता है
क्योंकि देव बिन बुलाए आ गया था।
लेकिन डिनर के बाद नील जब डॉक्टर से बात कर रहा था तब देव डॉक्टर का रूम छानबीन करता है, जहां से उसे पता चलता है नील को वो डॉक्टर इलेक्ट्रिक शॉक देने वाले हैं, जो देख के देव शॉक्ड हो जाता है। और तभी वहां पे किया आके देव को बोलती है नील के लाइफ से दूर चले जाने के लिए और नील को जो बीमारी हुआ है वो डॉक्टर ठीक कर देंगे, जो सुन के देव गुस्सा हो जाता है। लेकिन वो किया को समझाता भी है कि होमोसेक्सुअलिटी कोई बीमारी नहीं है,
लेकिन किया देव की एक भी बात नहीं सुनती है।
तो दोनों जब लड़ाई कर रहे थे
तब गलती से उस इलेक्ट्रिक चेयर में बैठने के वजह से किया की मौत हो जाती है।
और फिर पुलिस आके उस डॉक्टर को अरेस्ट करते हैं
और किया की बॉडी भी लेके जाते हैं और यहीं पे एपिसोड खत्म हो जाती है।
वैसे मैं बता दूं इस सीरीज को आप Zee5 पर देख सकते हैं।
और इस एपिसोड को बनाने का सिर्फ एक ही मकसद था, लोगों को ये समझाना
कि होमोसेक्सुअलिटी कोई बीमारी नहीं है जो ट्रीटमेंट से ठीक हो जाएगा। तो जो जैसे जीना चाहता है उसको वैसे ही रहने दो, चाहे सपोर्ट करो या ना करो, कम से कम उनके लाइफ में मुश्किलें पैदा मत करो। तो फिलहाल ये वीडियो यहीं पर खत्म होती है, लेकिन जाने से पहले वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, वीडियो के नीचे comment करना मत भूलना। और अगर आप चैनल पर नया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching guys.